हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आज हम लोग JEE Master सीरीज में एक और कॉन्सेप्ट को समझेंगे और उसका एक क्वेश्चन करेंगे, समझ में आएगा कि वो कैसे होता है। देखो, मैंने आपको बताया था इस सीरीज का मोटिव यही है कि आपके कॉन्सेप्ट को बिल्ड करना, आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाए, वो अप्रोच डेवलप करना। अगर आपकी वो अप्रोच डेवलप हो जाएगी तो बहुत अच्छा होगा और आपकी रैंक भी जेईई में बहुत अच्छी आएगी। ठीक है, तो इस आज के हम वीडियो में बात करने वाले हैं कोसाइन सीरीज की। अच्छा, कोसाइन सीरीज को पहचानना कैसे है? पहली चीज तो ये, कोसाइन सीरीज में कॉस के साथ प्लस लिखा होगा, मतलब कॉस फिर प्लस फिर कॉस फिर प्लस फिर कॉस प्लस, इसलिए इसको कोसाइन सीरीज बोलोगे। प्लस होता है, मल्टीप्लाई का एक अलग फॉर्मूला है। अभी मैं बात कर, कर रहा हूं कोसाइन सीरीज जिसमें प्लस होता है, एक मल्टीप्लाई का अलग फॉर्मूला है, उसका अलग लॉजिक है, लेकिन हम प्लस की बात कर रहे हैं। अब, अब डिफरेंस कैसे समझोगे? यहां पे जो एंगल्स होते हैं वो आपके एपी में होते हैं। आपको एपी तो पता है ना कैसा होता था एपी, याद करो टेंथ क्लास में। पहला टर्म अगर ए है तो फिर क्या होता था, ए प्लस डी, याद आया? फिर डिफरेंस ऐड होता था ए प्लस टू डी, इस तरीके से। यानी अगर मैं ऐसे बोलूं कि कहीं अगर ऐसा लिखा है कॉस टेन डिग्री, फिर लिखा है प्लस का कॉस थर्टी डिग्री, फिर लिखा है कॉस फिफ्टी डिग्री, फिर लिखा है कॉस सेवेंटी डिग्री, ऐसा कुछ है, तो आप देख सकते हो एंगल्स को सिर्फ देखो तो टेन, थर्टी, फिफ्टी, सेवेंटी, क्या ये एंगल्स एपी में है? ट्वेंटी का गैप है ना, ten plus twenty thirty, thirty plus twenty fifty, ऐसी सीरीज होती है A, A plus D, A plus two D, AP की। तो यानी कि ऐसी सीरीज जिसमें कॉस के टर्म्स प्लस में हो और उनके जो एंगल्स हैं वो अगर एपी में है तो समझ जाना ये कोसाइन सीरीज का क्वेश्चन है। ठीक है, तो जैसे कि आप फॉर्मूले के टर्म्स में बात कर लें तो अगर पहले एंगल को अल्फा बोला तो नेक्स्ट क्या हो रहा है, अल्फा प्लस बीटा, फिर क्या हो रहा है, अल्फा प्लस टू बीटा। यानी बीटा जो है कहीं ना कहीं अगर एपी की बात करें तो कॉमन डिफरेंस की तरह ट्रीट हो रहा है। बीटा जो है वो कहीं ना कहीं कॉमन डिफरेंस की तरह ट्रीट हो रहा है। तो अब ऐसे समझो कि पहला टर्म अगर अल्फा है तो फिर डिफरेंस को ऐड करा तो अल्फा प्लस बीटा आया, फिर बीटा को ऐड करा तो अल्फा प्लस टू बीटा आया। आया समझ में, इस तरीके से। अच्छा, अब कोई बोले कितने टर्म्स हैं, तो फिलहाल इसमें अगर मैं बात करूं तो आपके पास एन टर्म्स हैं। कितने टर्म्स हैं? एन। कोई बोलेगा कैसे पता चला, देखो ऐसा है, बीटा का कोफिशिएंट यहां कितना है वन और यहां है एन माइनस वन, इसका मतलब यहां से लेके यहां तक कितने टर्म्स हुए, एन माइनस वन टर्म्स हो गए। कितने टर्म्स हो गए, एन माइनस वन टर्म्स हो गए। और ये एक एक्स्ट्रा है तो इसीलिए कितने टर्म्स हैं, एन टर्म्स। तो ये एन टर्म्स के लिए फॉर्मूला है, तो पता भी तो होना चाहिए कितने टर्म्स के लिए फॉर्मूला है। तो फॉर्मूला कैसा है, Sine n beta by two upon sine beta by two, cos के साथ है alpha plus n minus one, और ये एन माइनस वन इस तरीके से नहीं है, ये थोड़ा सा अलग फॉर्मेट में हो गया। Sine n beta upon two, मैं लिख देता हूं, ये sine n beta by two, sine beta by two है, और ये है कॉस ब्रैकेट में alpha plus n minus one beta बटो बीटा अपॉन टू, ठीक है। ये ऐसा है, हालांकि मीनिंग एक ही चीज देखा जाए तो इस चीज की और इस चीज में अंतर नहीं है ज्यादा। क्यों? एन माइनस वन ब्रैकेट लगा दूं बीटा अपॉन टू, तो चाहे टू को इधर लिखो इधर लिखो एक ही बात है। तो फॉर्मेट जो है ये भी जो लिखा है वो भी ठीक है, लेकिन आप इस तरीके से याद रखना, इस तरीके से आपको लॉन्ग टर्म तक याद करवाने का तरीका भी मैं चलो बता देता हूं कैसे याद रखना। अब मैं तुम्हें तरीका बता देता हूं। देखो तरीका ऐसा है कि sine n beta by two upon ऊपर वाले का एन हटा दूं तो नीचे sine n beta by two, ठीक है। अच्छा, एपी के एनथ टर्म का फॉर्मूला याद है क्या होता था? A plus n minus one into D होता था ना, बस। तो यहां पे भी क्या है, कॉस के साथ यही लिखना है, ए यहां पे अल्फा एन माइनस वन और डी को समझ लो यहां बीटा, डिफरेंस हमारा बीटा है लेकिन अपॉन में टू लगा देना बस, ठीक है। तो याद रहेगा आपको ये फॉर्मूला, ठीक है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया आप उस तरीके से याद रखना तो याद हो जाएगा। तो क्या फॉर्मूला हो गया, sine n beta by two, sine beta by two, cos alpha plus n minus one beta by two. इस फॉर्मूले में ये समझ लो क्या क्या है। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स है, यानी कोई क्वेश्चन कॉस का पता चल गया कि अगर उसके एंगल्स एपी में है तो क्या क्या तुम्हें देखना है, आपको एन देखना है यानी नंबर ऑफ टर्म्स देखने के भाई कितने टर्म्स हैं इसमें, और क्या देखना है, बीटा देखना है सब जगह बीटा। तो बीटा क्या है, एंगल्स के बीच में कॉमन डिफरेंस कितना है वो बीटा है, बीटा हम कहेंगे कॉमन डिफरेंस है, ठीक है। और अल्फा एक दिख रहा है, अल्फा क्या है, अल्फा आपका पहला वाला एंगल है, फर्स्ट एंगल या लीस्ट एंगल, छोटा एंगल जो भी होगा पहले एंगल को बोलेंगे ये होगा, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन पे आते हैं और आप समझने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन हमारा ये है जो जेई में 2022 में आया हुआ है। क्या लिखा है, cos 2 pi by seven, cos 4 pi by seven, cos 6 pi by seven. पहले ये देखो क्या ये एंगल्स एपी में है, तो 2 प्लस 2 4 होता है, 4 प्लस 2 6 होता है, एपी में तो है। अगर मैं कॉमन डिफरेंस की बात करूं एंगल की तो वो कितना आएगा, इस वाले एंगल में ये वाला एंगल माइनस करके देख लो, 4 पाई बाई सेवन में 2 पाई बाई सेवन माइनस कर दो तो क्या ये 2 पाई बाई सेवन आ गया। तो कॉमन डिफरेंस को ही हम बीटा बोलते हैं। मैंने बोला था ना पहले सब कुछ निकाल के रख लो, बीटा आ गया 2 पाई बाई सेवन, ठीक है। पहला वाला एंगल 2 पाई बाई सेवन है तो अल्फा हो गया 2 पाई बाई सेवन, अल्फा भी आ गया बीटा भी आ गया। और क्या चाहिए, नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, तो एन कितने हैं, 1 2 3, 3 टर्म्स हैं। सब कुछ लिख के रख लो।
और मैं तो कहूँगा आपके पास जो फॉर्मूला है ना वो क्या है, sine n beta by two upon sine beta by two cos alpha plus n minus one beta by two. आप देख रहे हो बीटा के जितने भी टर्म्स हैं उन सब में बीटा बाई टू है, beta by two, beta by two. तो ठीक है, बीटा की वैल्यू तो निकाल लो, लेकिन तुम पहले बीटा बाई टू निकाल लो। क्यों? बीटा बाई टू कितना होगा, टू से डिवाइड कर दोगे तो क्या ये पाई बाई सेवन आ जाएगा? क्योंकि बार बार तुम नहीं तो कंफ्यूज होगे। क्यों? बीटा रखोगे फिर टू से डिवाइड करना पड़ेगा, फिर बीटा रखोगे फिर टू से डिवाइड करना पड़ेगा, फिर बीटा रखो। इससे अच्छा है भाई जब सब जगह ही बीटा बाई टू है तो बीटा बाई टू की वैल्यू निकाल लो ना सीधी सी, समझ रहे हो? तो पाई बाई सेवन है। अब कितना आसान हो जाएगा आपके लिए लिखना, ठीक है। इसको मैं इधर लिख देता हूं एन इक्वल टू थ्री को, ठीक है। चलो अब जरा वैल्यू पुट करते हैं। साइन एन की वैल्यू कितनी है, थ्री। अब देखो बीटा बाई टू निकाल के रख लिया तो कितना आसान हो गया, पाई बाई सेवन, तो थ्री पाई बाई सेवन आ गया upon sine beta by two सीधा पाई बाई सेवन। अब कितना सही है, अगर आप ऐसे नहीं करते तो लेंदी रहता। कॉस ब्रैकेट अल्फा, अल्फा है two pi by seven plus का एन माइनस वन यानी three minus one, beta by two कितना है, beta by two pi by seven है। तो ये तो sine three pi by seven upon sine pi by seven, और ये कितना आएगा देखो थ्री माइनस वन टू, तो cos two pi by seven plus का टू पाई बाई सेवन, तो ये हो जाएगा sorry four pi by seven, क्या आ जाएगा cos four pi by seven आ जाएगा यहां से। तो फाइनली आ गया sine three pi by seven upon cos upon sine three pi by seven upon sine pi by seven, और यहां पे आ गया cos four pi by seven, क्या आ गया cos four pi by seven आ गया। अब क्या किया जाए, तो आपके पास ट्रिग्नोमेट्री में फॉर्मूला है two sine A cos B का फॉर्मूला है, किसका है, two sine A cos B का फॉर्मूला है। क्या है formula, sine A plus B plus का साइन ए माइनस बी, यही तो होता है फॉर्मूला, ठीक है, two sine A cos B का। तो यहाँ पे टू नहीं है तो एक काम करते हैं टू से मल्टीप्लाई कर लो, टू से डिवाइड, और ऊपर वाले में ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। तो आई होप ये सब नोट कर लिया हो, मैं साइड भी हो जाता हूँ, नोट कर लो, मैं इसको इरेज करने जा रहा हूँ इधर वाले पार्ट को, अब तो सॉल्व करना है ना मैं। तो देखो क्या आएगा, two sine A cos B का फॉर्मूला है साइन ए प्लस बी, यानी कि थ्री पाई बाई सेवन प्लस का फोर पाई बाई सेवन, फिर क्या है plus sine A minus B three pi by seven minus का four pi by seven upon two sine pi by seven, यही तो है फॉर्मूला। चलो अब ये three pi plus four pi कितना होगा, seven pi, seven pi upon seven करोगे साइन पाई आएगा plus sine Three pi minus four pi करोगे तो माइनस का पाई बचेगा, तो माइनस का pi by seven upon two sine pi by seven. अब साइन पाई की वैल्यू जीरो होती है, साइन वन एट्टी जीरो होता है, तो ये जीरो, और साइन में अगर माइनस होता है तो ये आपने ट्रिग्नोमेट्री बहुत बेसिक सीखा होगा, माइनस बाहर आ जाता है, तो माइनस का sine pi by seven upon two sine pi by seven, तो कितना आ गया, माइनस का sine pi by seven upon two sine pi by seven. Sine pi by seven से साइन पाई बाई सेवन कट गया, तो क्या आंसर माइनस का वन बाई टू आएगा, क्या आंसर माइनस का वन बाई टू आएगा, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो गया, बी पार्ट। तो अब मुझे कमेंट, अगर आपको ये समझ में आ गया अच्छे से, ये चीज बढ़िया से क्लियर हो गई, तो मुझे कमेंट सेक्शन बताना कि आपको ये सीरीज कैसी लगी, जिसमें मैं आपको मास्टर कर रहा हूं कॉन्सेप्ट के लिए, कि आपको कॉन्सेप्ट बिल्ड करने हैं और थोड़ी ट्रिक व्रिक कहीं लग रही है तो वो भी बता सकूं, ठीक है। अच्छा, एक और चीज, अगर आपने लास्ट वाली जेईई मास्टर सीरीज अगर नहीं देखी, पहली बार देखा, तो मैंने उसमें बताया था कि मैंने आपके लिए, मैंने आपके लिए क्या किया है, ट्रिग्नोमेट्री का एक फॉर्मूला क्वेश्चन बैंक सब बनाया है। अगर आप देखोगे बुक टाइप की आपके लिए बना दी है, जिसमें आपको शुरुआत में फॉर्मूले मिल जाएंगे और उसके बाद क्वेश्चंस मिल जाएंगे पी वाई क्यूज टाइप के। और अच्छी बात यह है, अगर कोई क्वेश्चन का सॉल्यूशन ना आए तो कि स्कैन कोड दे रखा है, कोड को स्कैन करना, सीधे सॉल्यूशंस भी मिल जाएंगे, ठीक है। चलो सारी चीज बता दी। ये कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहां पे मैंने ऑलरेडी ये पीडीएफ डाल रखी है। अच्छा, अब जाते जाते एक होमवर्क क्वेश्चन भी दे दूं और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप लोग बता देना। इसी पे बेस्ड है, find the value of cos pi by seven, cos three pi by seven, cos five pi by seven, cos seven pi by eleven और cos nine pi by eleven, मतलब सब में इलेवन है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, आप देख पा रहे हो यहाँ पे भी जो एंगल्स हैं एपी में है, इसी पे बेस्ड क्वेश्चन है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दे देना, ठीक है। तो I hope आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा है, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।